हम विश्वास रखते हैं सच्ची खबरों पर खबरें जो जगाएंगी आपको जा रहा है जो भारत दुनिया के अंदर विकास का मॉडल क्या होना चाहिए आज भारत दुनिया को दे रहा है और यहीं नहीं गरीब कल्यान के लिए क्या कारिक्रम होने चाहिए इसका मॉडल भी दुनिया के अंदर कोई दे रहा है तो भारत दे रहा है बेन और भाईयों भा नौजमान की आजिविका हो या भारत की आस्ता का सम्मान पहले लोग हिचकते थे इन मुद्दों को ठच करने के लिए लेकिन आज कोई हिचक नहीं जो भारत का है भारतियता का है भारत के हित्में है मोदी जी के नित्रत्व में उस कारे को करने में कोई हिचक नहीं उसमें कोई रुकावट नहीं कोई बैरियर नहीं और वही बैरियर आज दब धीरे धीरे सकरके समाप्तु हैं तो एक नए भारत का दर्शन हम कर रहे हैं हमारी पीड़ी सवा के सालिये कि हम नए भारत का दर्शन भी कर रहे हैं नए भारत के अंदर अपने भोस्य का निर्माण भी कर रहे हैं आने वाली पीड़ी के भोस्य कोई बना रहे हैं देश का मॉडल कैसा होना चाहिए करोना का कालखंड में दुनिया ने देखा लोग तांत्रिक मुल्यों के साथ इतनी बड़ी आवादी जी सकती है वहां की सभी प्रकार की विवस्ताएं उस कालखंड में कैसे दी जानी चीए कैसे प्रबंदन कोविड प्रबंदन कैसे होना चाहिए दुनिया भोचक थी क्योंकि हमारे पास एक करस्माई नित्रत्व मोदी जी का था करोना प्रबंदन का हो दिकास का मोडल का हो दुनिया की सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता के रुप में भारत को स्तापित करने का हो और अब तो दो दिन पहले बृटेन के प्रतिस्टित माने जाने वाले एक समाचार पत्र की एक रिपोर्टिंग हम सब का ध्याना करसित करती है दुनिया का ध्याना करसित करती है उसने जिकर किया है 2021, 2021, 2021 में उन्होंने इस बात का उले किया है कैसे पाकिस्तान के अंदर चन चन करके आतंग बादी मारे गए थे और उन आतंग बादियों को कैसे नस्ट किया गया था दा गार्डियन की इस रिपोर्ट का स्फ्रोत क्या है यहाँ वही बता सकता है लेकिन बहनों और भाईयों एक संदेश साप है जीरो टॉलेंस भरस्काचार के खिलाब हो किसी भी प्रकार की अराजक्ता के खिलाब हो दुनिया के अंदर पहले जिन मुद्दों को छूने से लोग डरते थे आज दुनिया ने भी मान लिया है कि आतंगबाद दुनिया की एक चनाती है और आतंगबाद का समाधान हर हाल में होना चाहिए दुनिया कोई समस्या का समाधान से मुक्ति मिलनी ही चाहिए और भारत दुनिया के अंदर इसको नित्रत्व देगा यहां मोदी जी के नित्रत्व में साकार होगा इसमें कोई संदे अब किसी को भी नहीं होना चाहिए